हेलो नमस्कार दोस्तों, राजस्थान के जालौर समाचार में आपका स्वागत है। जालौर जिले के सरवना थाने के प्रभारी कृष्णा राम के खिलाफ रेप का मामला दर्ज करवाने का बड़ा ही मामला देखने को मिल रहा है। दरअसल झुंझुनू जिले के एक गांव की विवाहिता ने सरवना थाना प्रभारी कृष्णा राम और अपने ताऊ के बेटे पर रेप का मामला दर्ज करवाया है। पुलिस ने बताया कि उन्नीस वर्षीय विवाहिता ने रिपोर्ट देकर बताया कि जब वह छोटी थी तो जालौर जिले के रहने वाले ताऊ के बेटे ने करीब तीन साल तक उसके साथ गलत वारदात को अंजाम दिया। उसने इस बारे में परिजनों को भी बताया, लेकिन परिजनों ने चचेरे भाई का ही पक्ष लिया। इस बात पर वह सरवना थाना प्रभारी कृष्णाराम से मिली तो उन्होंने शाम को आने के लिए कहा। वह शाम को पुलिस थाने गई तो वहां उसका चचेरा भाई बैठा हुआ था। इसके बाद थानाधिकारी और ताऊ के बेटे ने मिलकर उसके साथ बारी बारी से गलत वारदात को अंजाम दिया है। वहीं युवती ने यह भी बताया कि वह 1 सितंबर 2022 को घर से भाग गई थी और अपने दोस्त को फोन कर घटना के बारे में जानकारी दी और उसके पास रहने लगी। उन्नीस सितंबर 2022 को उसने अपनी मर्जी से झुंझुनू जिले के एक गांव निवासी दोस्त के साथ शादी कर ली थी। जब परिजनों को इस बारे में पता चला तो विवाहिता की मां ने सरवना थाने में विवाहिता के पति के पिता के खिलाफ झूठी एफआईआर दर्ज करवा दी थी। इस पर सरवना पुलिस उसके पति के पिता को उठाकर ले गई और गिरफ्तार कर लिया गया, जिसके बाद युवती ने झुंझुनू एसपी से गुहार लगाई। इसी दौरान झुंझुनू एसपी मृदुल कछुआ ने बताया कि मामला संज्ञान में आया है। युवती की मेडिकल करवाने के बाद जीरो एफआईआर दर्ज कर जांच के लिए जालौर के सरवना थाने भेज दी गई है। उधर सरवना थाना अधिकारी ने कहा है कि मेरे खिलाफ रेप का मामला दर्ज होने की मुझे भी जानकारी नहीं है। सो दोस्तों, बड़ी खबर थी। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करते हुए कमेंट में अपनी राय जरूर दें।